जनपत की राप्ती घागरा रोहिन नदिया जहां उतार पर हैं वहीं अभी भी बाड की इस्तिती बनी हुई है जिला अबदा प्रबंधन कार्याले से साम चार बजे तक के रिपोर्ट के अनुसार सरियो, कुआनो, राप्ती, रोहिन, खत्रे के निसान से उपर बह रही है लेकिन जलस्तर में लगातार गटोत्री जारी है जनपद में अभी भी 374 ग्राम बार्ड से प्रभावित हैं जिसमें सदर शेतर के 83, सहजनवा में 38, कैंपियर गंज में 69, 44, 31, खजनी में 33, बास गाउं में 45 तथा गोला में 75 गाउं प्रभावित हैं इन सभी गाउं में 482 नाओं एवं मोटर बोर्ड की विवस्था की गई है इसके अलावा मेडिकल टीम के द्वारा दवाओं का वित्रण पसुचिकिस्सक एवं भूसा भंडारंड सहित अंडी आरफ, SDRF की टीमें भी तैनात की गई हैं इसके अलावा 180 प्रड जवानों की भी तैनाती की गई है जिसके संबंद में एडियम फाइनेंस राजिस कुमार सिंग ने बताया कि जनपद की तीनों ही प्रमुख नदियां राप्ती, घागरा और रोहिन उतार पर हैं राप्ती करीब 25 सेंटी मीटर नीचे घट गई है तथा घागरा भी अब खट्रे के निसान से नीचे बह रही है एक सप्था के अंदर नदियों का जलस्तर कम होने की संभावना है उन्होंने बताये कि जनपद में लगभग 300 गाओं बाड़ प्रभावित हैं अब तक 3500 से अधिक राशन किट का वित्रण किया जा चुका है तथा हर तहसील और हर गाओं में प्रयास किया जा रहा है कि राशन का वित्रण ततपरता से किया जाए उन्होंने बताये कि 400 से उपर 9 की विस्ता की गई है अगर किसी को 9 की डिमांड है तो उनको उपलब्द कराया जा रहा है इस समंद में गुरकपूर नियूस से बात करते हुए एडियम फाइनेंस राजी इस कुमार सिंग ने कहा जन्पत बुरकपूर की दो प्रमुक नदिया राप्ती और घागरा दोनों ही उतार पे हैं राप्ती लगभग 25 सेंटीमीटर नीचे घट गई है घागरा भी अब खत्रे के निसान के आसपास ही बह रही है और ऐसा प्रतीत हो रहा है कि अगले एक सब्ता तक जो नदियों का जलिस्तर है वो कम हो जाएगा और बाढ़ से कापी कुछ रहात मिल जाएगी जनपत में लगभग 300 गाओं बाढ़ से प्रभावित हैं अब तक 35,000 से अधिक राशन किट का वित्रण किया जा चुका है हर तहसील में हर गाओं में प्रयास किया जा रहा है कि राशन का वित्रण तक परता से करा दिया जाए 400 से उपर नामे लगी हुई है और यदि कहीं कि और डिमांड है नाओं की तो वो उपलब्द करा जा रहा है